प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel RP study में। तो जो भी विद्यार्थी पशु परिचय एग्जाम 2024 की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, पशु परिचय एग्जाम 2024 की तैयारी करने वाले सभी साथियों के लिए आज हम पशु परिचय का पूरा मॉडल पेपर देखने वाले हैं। इस पेपर में पूरे 150 प्रश्न रहने वाले हैं। आप इस क्लास को पूरा देखिए, आपको मालूम पड़ेगा पशु परिचय का पेपर कैसा आएगा, किस विषय से कितने प्रश्न आएंगे, कौन कौन से प्रश्न इंपॉर्टेंट है और किस टाइप से प्रश्न आएंगे। इस क्लास को आप ध्यान से पूरा देखिए और ये मॉडल पेपर आप पूरा दीजिए ताकि आपको मालूम पड़े आपके 150 में से कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। ठीक है ना, आपका एग्जाम बहुत नज़दीक आ चुका है। इसी एग्जाम को देखते हुए ये क्लास आपके लिए रामबाण है। तो क्लास का पहला ही क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। पहला प्रश्न आपके राजस्थान जीके से पूछा है कि राजस्थान में सर्वाधिक संभाग किस मुख्यमंत्री के समय बनाए गए। फटाफट कमेंट करेंगे साथियों, राजस्थान में ना सर्वाधिक संभाग है वो किस मुख्यमंत्री के काल में बनाए गए, समय में बनाए गए। अशोक गहलोत, मोहनलाल सुखाड़िया, हरिदेव जोशी या हीरालाल शास्त्री। तो सही उत्तर क्या रहेगा? हीरालाल शास्त्री ऑप्शन आपका सही है कि हीरालाल शास्त्री के समय में राजस्थान में सर्वाधिक संभाग बनाए गए थे। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट है। अगर आपको उत्तर नहीं आता तो आप ऑप्शन ये भर सकते हो या ई भर सकते हो। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट रहेगा। अगला सवाल आपके सामने पूछा है, लोणी बेसिन है ना, लोणी बेसिन में स्थित लोणी नदी व अरावली पर्वतमाला के मध्य उपजाऊ क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? आपको बताना है दोस्तों, लोणी बेसिन में स्थित, ठीक है ना, बिल्कुल लोणी नदी व अरावली पर्वतमाला के मध्य जो भूभाग है उसे किस नाम से जानते हैं? थली क्षेत्र, चौबी क्षेत्र, रोई क्षेत्र या नहर क्षेत्र। तो उसे दोस्तों क्या कहते हैं? रोई क्षेत्र कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने, यूनेस्को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल नदी है। कमेंट करेंगे साथियों, इनमें से कौन सी नदी है वो यूनेस्को की सूची में शामिल है? बनास नदी, चंबल नदी, माही नदी या उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर चंबल नदी ऑप्शन आपका राइट है। ठीक है ना, यूनेस्को की सूची में कौन सी नदी है? चंबल नदी है ना, ये यूनेस्को की धरोहर सूची में शामिल है। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, माई बजाज सागर परियोजना राजस्थान व गुजरात की संयुक्त परियोजना है। इसमें आपको बताना है कि दोनों का भाग कितना है। ठीक है ना, दोनों का कितना दोस्तों है जो परसेंटेज है, कितना अनुपात है। तो देखिए चालीस अनुपात साठ, पैंतीस अनुपात पैंसठ, छिहत्तर अनुपात चौबीस या पैंतालीस अनुपात पचपन। इसमें आपको बताना राजस्थान और गुजरात का अनुपात क्या है, तो वो आपका रहेगा सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ दोस्तों, पैंतालीस अनुपात पचपन। जो भी ऑप्शन डी कमेंट कर रहा है, डी ऑप्शन आपका राइट है। आपके परीक्षा में ऐसे प्रश्न आएंगे। अगला सवाल दोस्तों, चश्मा ए नूर झरना किस झील के किनारे है? सिलीसेढ़ झील के किनारे, आना सागर, नवलखा या पिचोरा झील के किनारे। चश्मा ए नूर झरना है ये किस झील के किनारे है? आना सागर झील के किनारे। ये आना सागर झील है अजमेर में। कहाँ पर आना सागर? आना सागर झील अजमेर में है दोस्तों।
अगला सवाल आपके सामने, नोहरा सावा लिफ्ट नहर परियोजना से लाभान्वित जिले क्रमशः कौन कौन से हैं? कौन सी परियोजना है विद्यार्थियों? नोहरा सावा लिफ्ट परियोजना, इससे लाभान्वित, इससे लाभ किस किस जिले को मिलता है विद्यार्थियों? तो इसमें एक तो आपका आएगा हनुमानगढ़, ठीक है ना, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर और नीम का थाना। जो भी ऑप्शन डी कमेंट कर रहा है, डी ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने पूछा है, क्या पूछा है दोस्तों आपसे? कोपेन के वर्गीकरण अनुसार है ना, कोपेन के द्वारा जलवायु प्रदेशों में राजस्थान में कौन सा सही नहीं है? ए डब्ल्यू दक्षिणी राजस्थान, सी डब्ल्यू जी में उत्तरी Rajasthan, A W H W B W H W में शुष्क Rajasthan, B H H W में अरे शुष्क राजस्थान। इनमें से बताना कोपेन के अनुसार कौन सा जलवायु यहाँ पर सही से मिलान नहीं खा रहा है। तो वो आपका ऑप्शन नंबर बी को ध्यान से देखिए दोस्तों, बी सी डब्ल्यू जी है ना, ये दोस्तों आपका उत्तर राजस्थान का नहीं है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही रहेगा। से एक बार सभी विद्यार्थी क्लास को लाइक और शेयर करें, क्लास को ध्यान से पूरा देखें। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश है। कमेंट करेंगे ना, क्षेत्रफल के हिसाब से राजस्थान का सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश कौन सा है? तो वो आपका हो जाएगा कौन सा दोस्तों? बिल्कुल फोर बी। जो भी फोर बी कमेंट कर रहा है ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी आपका सही रहेगा। अगला सवाल आपके सामने सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। क्या करना दोस्तों आपको यहाँ पर सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। बहुत सिंपल है, आखिर नीचे क्षेत्र और जिला है कि कौन सा क्षेत्र है वो आपका कहाँ पर है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर आपको मिलान करनी है, मिलान कर लेते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। पहला आपका है बाकंदरा, बाकंदरा है ये आपका कहाँ पर है? बाकंदरा जो है वो आपका बिल्कुल उदयपुर में है। कवाल जो है दोस्तों आपका है ना, कवाल, कवाल आपका बिल्कुल कवाल जी सवाई माधोपुर में है। रानीपुर है ये आपका टोंक में है। संताल है वो जयपुर में है। मतलब ऑप्शन स आपका सही है। कौन सा ऑप्शन आपका सही है? ऑप्शन नंबर सी आपका सही रहेगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अगला प्रश्न आपसे पूछा है दोस्तों, राजस्थान के सकल घरेलू उत्पाद में पशुपालन का योगदान कितना है? राजस्थान का है ना सकल घरेलू उत्पाद में पशुपालन का योगदान आपसे पूछ लिया है। सोलह प्रतिशत, बारह प्रतिशत या दोस्तों आठ प्रतिशत या चार प्रतिशत। तो इसमें दोस्तों अगर आपसे पूछ ले सही उत्तर तो आठ परसेंट क्या इसमें पशुपालन का योगदान मिलता है। अगला सवाल आपके सामने पूछा है, हैदराबाद के हुसैन सागर के किनारे बने बर्फ की तीज है ना, बने दोस्तों पार्क की तीज पर पर्यटन क्षेत्र को बढ़ाने के लिए विभूति पार्क की झील के किनारे बनाया गया है। मतलब आपको कमेंट करना है विभूति पार्क है ना ये किस झील के किनारे हैं? पिछोला के किनारे हैं, नक्की झील के किनारे, सांभर झील के किनारे या फतेह सागर के किनारे? तो विभूति पार्क है ना, विभूति पार्क ये दोस्तों बनाया गया है फतेह सागर झील के किनारे, और ये फतेह सागर झील आपकी उदयपुर में, कहाँ पर है? उदयपुर में। अगला सवाल पूछा है दोस्तों, 2001 की तुलना में 2011 में लिंगानुपात में कितनी वृद्धि हुई है? कमेंट करेंगे साथियों।
2001 से लेकर 2011 के बीच में है ना, 10 सालों में कितनी दोस्तों जनसंख्या में है ना लिंगानुपात में वृद्धि हुई है। लिंगानुपात में वृद्धि आपसे पूछ ले एग्जाम में तो बिल्कुल 7 अंकों की, कितनी दोस्तों 7 अंकों की वृद्धि हुई है। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। अगला सवाल आपके सामने है, एकीकरण के दूसरे चरण की पूर्व राजस्थान संघ है ना, राजस्थान में एकीकरण का दूसरा चरण का नाम क्या है? उसका नाम है पूर्वी राजस्थान। पूर्वी राजस्थान संघ का है ना प्रधानमंत्री कौन थे, वो आपको कमेंट करना है। एकीकरण का दूसरा चरण पूर्वी राजस्थान, इसके संघ के अध्यक्ष कौन थे या प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसके रूप में प्रधानमंत्री थे गोकुल लाल असावा। जो भी ऑप्शन ए कमेंट कर रहा है ऑप्शन ए आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने, सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए। क्या करना है आपको? सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। मिट्टी के प्रकार हैं और जलवायु प्रदेश हैं, कौन सी मिट्टी कहाँ पाई जाती है, यही आपको बताना है कि कौन सी मिट्टी है वो कहाँ पाई जाती है दोस्तों। चलिए मिलान करते हैं। पहली आपकी एरिडोसस मिट्टी, एरिडोसस मिट्टी है ये बिल्कुल आपकी शुष्क और अर्धशुष्क में सही है। इंसेपिसोल्स हैं अर्धशुष्क व आर्द्र में सही है। एल्पिसोल्स उपार्द्र आर्द्र सही है। वर्टिसोल्स आर्द्र अति आर्द्र सही है। मतलब बिल्कुल अवसाद किसमें है? अवसाद ऑप्शन नंबर डी में पड़ा है। डी ऑप्शन आपका सही है, ठीक है ना, बिल्कुल ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। अगला सवाल आपके सामने, जयपुर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का वित्त पोषण किया गया है। फटाफट कमेंट करेंगे दोस्तों ना, जयपुर मेट्रो से प्रश्न आता ही आता है। जयपुर मेट्रो प्रोजेक्ट है ना, इसका वित्त पोषण किसके द्वारा किया गया है? विश्व बैंक द्वारा, स्विस विकास प्राधिकरण द्वारा, या दोस्तों और भी आपको ऑप्शन दिखा रहा हूं, एशियन विकास बैंक द्वारा या जापानी सरकार द्वारा। तो सही उत्तर क्या रहेगा आपका यहाँ पर? वो रहेगा एशियन बैंक विकास द्वारा। जो भी ऑप्शन सी कमेंट कर रहा है, सी ऑप्शन करेक्ट है। अगला सवाल आपके सामने, निम्न में से कौन सी एग्रो चट्टानें जालोर में पाई जाती है? इनमें से कमेंट करना है कौन सी एग्रो चट्टानें जालोर में पाई जाती है। ग्रोबो, ग्रेनाइट, रॉयलाइट या बेलसाइट। तो देखो दोस्तों जालोर में कौन सी चट्टानें पाई जाती है, तो वो आपकी दोस्तों एक तो है ग्रेनाइट और एक रोलाइट। जो भी ऑप्शन नंबर बी सही कर रहा है, ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। अगला सवाल आपके सामने, राजस्थान की एकमात्र बिटुमिनस कोयला आधारित परियोजना कौन सी है? कमेंट करेंगे साथियों। राजस्थान की एकमात्र बिटुमिनस आधारित कोयला परियोजना है वो कौन सी है? Kapurdi Jalipa super thermal power project, Bhadesar super power project, Danpura project, Kota thermal power project या इनमें से कोई नहीं। फटाफट कमेंट कीजिए दोस्तों। राजस्थान की एकमात्र बिटुमिनस कोयला आधारित आपकी परियोजना है वो दोस्तों कौन सी है? वो है कोटा सुपर पावर। जो भी यहाँ पर ऑप्शन डी कमेंट कर रहा है, डी सही है। अगला सवाल, हरित राजस्थान अभियान का प्रारंभ किस जिले से किया गया? बहुत ही शानदार जानदार प्रश्न है। हरित राजस्थान अभियान का प्रारंभ है ये राजस्थान के किस जिले से किया गया? बांसवाड़ा से, प्रतापगढ़ से, उदयपुर से या डूंगरपुर से?
हरित राजस्थान, है ना। तो बिल्कुल डूंगरपुर ऑप्शन आपका सही है। जो भी यहाँ पर डूंगरपुर कमेंट कर रहा है, डी बता रहा है, डी ऑप्शन आपका सही है। जिसने भी दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करें। और यहाँ पर दोस्तों पशु परीक्षा की डेली क्लास आ रही है, कंटिन्यू क्लास को आप ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। अगला सवाल है दोस्तों, सूची एक और सूची दो से मिलान कीजिए। क्या करना है आपको यहाँ पर? सूची एक और सूची दो से मिलान करना है, कुछ नहीं करना, मिलान ही तो करनी है दोस्तों, कर देंगे मिलान। चलिए मिलान करते हैं, है ना। पहली है the Krishna mill. The Krishna mill की स्थापना कब हुई थी विद्यार्थियों? द कृष्णा मिल की स्थापना अगर आपसे पूछ ले एग्जाम में तो बिल्कुल कब हुई थी दोस्तों? ये हुई थी आपकी बिल्कुल अठारह सौ उन्नबे में, है ना। महालक्ष्मी मिल है, महालक्ष्मी मिल की स्थापना 1925 में, उसके बाद उमेद मिल्स 1942 में, एडवर्ड मिल 1906 में। मतलब ऑप्शन ए आपका सही है। कौन सा ऑप्शन आपका सही है? ऑप्शन ए आपका सही रहेगा, ठीक है ना। जो भी ऑप्शन ए कमेंट कर रहा है वेरी गुड। अगला सवाल आपके सामने प्रमुख नस्लें हैं मुर्रा और जाफराबादी। मुर्रा और जाफराबादी नस्लें किसकी है? अरे मुर्रा, मुर्रा और जाफराबादी क्या है? भैंस की नस्लें हैं। जो भी ऑप्शन बी कमेंट कर रहा बी ऑप्शन आपका सही है। ऐसा आपका पेपर आएगा, देख लो। अगला सवाल है, तिमणिया और ठूसी आभूषण कहाँ पहनते हैं? तिमणिया और ठूसी आभूषण कहाँ पहनते हैं विद्यार्थियों? गले में, पैरों में, कमर में या नाक में? तिमणिया आपको पता है गले का आभूषण है, है ना। तिमणिया है और ठूसी ये क्या है? गले का आभूषण है विद्यार्थियों। जो भी ऑप्शन ए कमेंट कर रहा है सही रहेगा। अगला सवाल, निहाल चंद किस शैली का चित्रकार था? निहाल चंद का संबंध आपको पता, निहाल चंद है ना वो बनी ठणी का। निहाल चंद क्या है? बनी ठणी का पेंटर था। और बनी ठणी का संबंध किशनगढ़ शैली से, ठीक है ना। बनी ठणी का संबंध किससे है? किशनगढ़ शैली से। तो निहाल चंद है वो बिल्कुल किशनगढ़ शैली का चित्रकार था। अगला सवाल, राजसमंद का मौर्य लगाव, है ना। राजस्थान का मौर्य लगाव किस हस्तशिल्प कला के लिए प्रसिद्ध है? बताओ भाई। मौर्य लगाव किसके लिए प्रसिद्ध है विद्यार्थियों? माडना शिल्प के लिए, काष्ठ कला के लिए, परिचित्र के लिए या मर्ण शिल्प के लिए? राजसमंद का मौलेना गाँव है ये दोस्तों आपके बिल्कुल किसके लिए दोस्तों? मर्ण शिल्प के लिए प्रसिद्ध है। जो भी ऑप्शन डी कमेंट करा डी सही है। अगला सवाल, राजस्थान का कौन सा लोक नाट्य मेरू नाट्य के नाम से प्रसिद्ध है, है ना। मेरू नाट्य किसे कहते हैं? भवाई को, ख्याल को, गवरी को या तमाशे को? मेरू नाट्य के रूप में प्रसिद्ध नृत्य है या नाट्य है दोस्तों, वो आपका हो जाएगा गवरी। जो भी गवरी कमेंट कर रहा है शानदार दोस्तों। अगला सवाल, दो बांसुरी को मुंह में रखकर बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र कौन सा है, है ना। दो बांसुरियों को मुंह में रखकर बजाते हुए वाद्य यंत्र कौन सा है? अलगोजा, पेली, चिंकारा या टोटी या टोटो? बताओ भाई। दो बांसुरियों को मुंह में रख के बजाते हैं वो वाद्य यंत्र कौन सा होता है विद्यार्थियों? वो आपका वाद्य यंत्र अलगोजा होता है। जो भी अलगोजा कमेंट करा अलगोजा सही है। अगला सवाल सुमिलित करना है, क्या करना है आपको? मिलान करने विद्यार्थियों। और मिलान के क्वेश्चन आपके एग्जाम में चार से पाँच आ सकते हैं, चांस बन रहा है विद्यार्थियों मिलान वाले प्रश्नों का, ठीक है ना। तो थोड़ा ध्यान रखना। चलिए मिलान करते हैं। गलियाकोट का उर्स कहाँ बढ़ता है? गलियाकोट का उर्स बढ़ता है डूंगरपुर में। नरड़ का उर्स बढ़ता है झुंझुनू में विद्यार्थियों।
तारकिन का उर्स भरता है नागौर में और उद उल जो है यह जिलीज में भरता है। मतलब ऑप्शन ए आपका सही है। कौन सा ऑप्शन आपका सही है? Option A. Galiakot Dungarpur में लिखो चार, नरड़ झुंझुनू में लिखो एक, तारकिन नागौर में लिखो दो, उसके बाद तीन। इकतालीस तेईस, इकतालीस तेईस ऑप्शन नंबर ए में ही पड़ा है, है ना। ऑप्शन ए आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने, सुंडा प्रबंध किसने लिखी? कौन सी रचना है सुंडा प्रबंध, है ना? सुंडा प्रबंध किसने लिखी विद्यार्थियों आपको पता ही होगा। बहुत अच्छा प्रश्न है। सुंडा प्रबंध किसने लिखी विद्यार्थियों? तो ये लिखी कुंभा ने। सुंडा प्रबंध है ना, वो कुंभा के द्वारा लिखी गई है। सी ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल, राजस्थान के न्यूनतम जनजातीय संख्या वाले जिले बताओ भाई, जहां पर है ना न्यूनतम जनजातियां पाई जाती है। नागौर में, जालोर में, बीकानेर में या अ और स दोनों में। न्यूनतम जनजाति प्रसिद्ध वाले जिले हैं वो कौन कौन से विद्यार्थियों? वो आपके नागौर बीकानेर दोनों है, है ना, अ और स दोनों है ना, तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल, किसके द्वारा राजस्थान कुंडा पंथ की स्थापना की गई? कुंडा पंथ की स्थापना दोस्तों किसने की थी? मल्लिनाथ जी ने। मल्लिनाथ जी का मेला कहाँ भरता है? तिलवाड़ा में। तिलवाड़ा बालोतरा में ना, लूणी के किनारे मल्लिनाथ जी का मेला भरता है। इन्होंने क्या की थी? कुंडा पंथ की स्थापना की थी। ऑप्शन डी आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने, किस देवी के आ, किस देवी को सांप्रदायिक सद्भावना की देवी कहते हैं, है ना? सांप्रदायिक सद्भावना का मेला पूछे आपसे एग्जाम में तो रामदेव जी का मेला क्या कहलाता है? राजस्थान में सांप्रदायिक सद्भावना का मेला कहलाता है। पर आपसे थोड़ा क्या उल्टा पूछ लिया कि किस देवी को सांप्रदायिक सद्भावना की देवी कहते हैं, तो वो है सचिया माता। जो भी सचिया माता कमेंट कर रहा है, सचिया माता ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने है, जोधपुर के प्राचीन राजाओं की छतरियों व उद्यानों के लिए प्रसिद्ध स्थान है। जोधपुर के प्राचीन राजाओं की छतरियां है ना, वो कहाँ पर है आपको कमेंट करना है विद्यार्थियों। मंडोर में, जसवंतथड़ा में, ओसिया में या लोणी में? तो बिल्कुल सही उत्तर रहेगा यहाँ पर मंडोर में। मंडोर जो भी कमेंट कर रहा शानदार। जसवंतथड़ा है ना, ये मारवाड़ का ताजमहल कहलाता है, ठीक है ना, ध्यान रखना, बहुत अच्छा प्रश्न है। अगर आपसे पूछे राजस्थान का ताजमहल या मारवाड़ का ताजमहल, तो आपका जसवंतथड़ा जोधपुर है, ठीक है। आगे बढ़ते अगला सवाल, नरड़ का पीर वागड़ का धणी, वागड़ का पीर का मेला कब लगता है? फटाफट कमेंट करेंगे साथियों। नरड़ का पीर वागड़ का धणी और वागड़ का पीर, इनका मेला कब लगता है वो आपको बताना है। तो इनका मेला बढ़ता है भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को। जो भी यहाँ पर सी कमेंट करा, सी सही है। अगला सवाल, हाड़ौती का सुरंगा मेला नाम से प्रसिद्ध चंद्रभागा मेला किस नस्ल के लिए प्रसिद्ध है बताओ भाई, है ना। हाड़ौती का सुरंगा मेला किसे कहते हैं पूछ ले एग्जाम में, तो हाड़ौती का सुरंगा मेला है वो चंद्रभागा मेला कहलाता है। और चंद्रभागा मेला कहाँ बढ़ता है? झालरापाटन झालावाड़ में। ये मेला है ना, ये बिल्कुल किस नस्ल के लिए प्रसिद्ध है विद्यार्थियों? तो ध्यान रखना विद्यार्थियों, बहुत अच्छा प्रश्न है, एग्जाम आ सकता है। सही उत्तर क्या रहेगा? वो आपका रहेगा मालवी के लिए, मालवी नस्ल के लिए हाड़ौती का सुरंगा मेला मतलब चंद्रभागा मेला प्रसिद्ध है। अगला सवाल आपके सामने, हरविलास शारदा द्वारा उन्नीस सौ उनतीस में पारित शारदा एक्ट है ना, हरविलास शारदा का आपको पता है शारदा एक्ट है जो कि उन्नीस सौ उनतीस में पारित है। इसमें बताना है कि लड़के व लड़की की विवाह योग्य आयु क्रमशः कितनी रखी गई थी, है ना। फटाफट कमेंट करेंगे। उन्नीस सौ उनतीस की बात कर रहा हूँ दोस्तों, लड़के और लड़की की विवाह योग्य क्रमशः आयु कितनी रखी गई थी विद्यार्थियों, वो आपको बताना है। तो देखो लड़के की अगर आयु की बात की जाए तो अठारह वर्ष और लड़की चौदह वर्ष की होनी चाहिए, ठीक है ना। ऑप्शन ए आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने पेश है दोस्तों, आदिवासियों में कुंवारी कन्याओं को, है ना, कुंवारी कन्याओं की ओढ़नी क्या कहलाती है, बताओ भाई। आदिवासियों की कुंवारी कन्याओं की ओढ़नी होती है उसे क्या कहते हैं? कापड़ी, कटकी, पवरी या पीरिया। तो आदिवासियों की कुंवारी कन्याओं की ओढ़नी है उसे कटकी क्या कहते हैं? कटकी कहते हैं। जो भी कटकी कमेंट करा, कटकी ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने दोस्तों, भारत में फैली सती प्रथा जैसी सामाजिक बुराई को बूंदी में कब कानूनी गैर घोषित किया गया, है ना दोस्तों। कमेंट करना है सती प्रथा को, सती प्रथा को बूंदी में कब गैर कानूनी घोषित किया गया? अठारह सौ बाईस में, अठारह सौ उनतीस में, अठारह सौ तीस में, अठारह सौ चौवालीस में। सही उत्तर क्या रहेगा आपका? तो वो रहेगा बिल्कुल अठारह सौ बाईस में। सती प्रथा जैसी यानी बुराई को बूंदी में अठारह सौ बाईस में गैर कानूनी घोषित किया गया। अगला सवाल, रमत लोक नाट्य की क्षेत्र की प्रसिद्ध है। रमत कहाँ की प्रसिद्ध है विद्यार्थियों? चिड़ावा की, जयपुर की, जैसलमेर की, उपयुक्त सभी की। रमत नाट्य है ना, रमत नाट्य ये जैसलमेर की प्रसिद्ध है। कहाँ की? जैसलमेर की दोस्तों। अगला सवाल, राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई किससे होती है? बहुत अच्छा प्रश्न है ना। राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई है वो किसके द्वारा होती है? कुओं, नलकूपों से, नहरों से, झीलों से या झरनों से? अरे भाई सिंचाई यदि कहाँ से होती है आपको पता है ना, कहाँ से? कुओं और नलकूपों से। जो भी ऑप्शन है कमेंट कर रहा है सही है। अगला सवाल, असुमेलित करो, है ना, क्या करना है आपको? असुमेलित करना है, असुमेलित करना है भाई। चलिए कर देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फटाफट कर देते हैं, है ना। चलिए तो देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, असुमेलित करना है। देखिए थोड़ा क्या टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है। अब देखिए प्रश्न अपन पढ़ दिया है, थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक मैंने बता दिया है, ठीक है। अब क्या करना है आपको यहाँ पर मिलान करनी है। चलिए मिलान करते हैं दोस्तों। पहला ऑप्शन है कोठारी हवेली, कोठारी हवेली बीकानेर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अमरचंद कोचरी की हवेली है फलोदी में, पाल हवेली है जोधपुर में, और लाड़ियों की हवेली है वो है मांडना में। ऑप्शन सी आपका सही है यहाँ पर, ठीक है ना, सी ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल, अमृतम जलम जल संरक्षण अभियान चलाया गया। अमृतम जलम जल संरक्षण अभियान है ये किसके द्वारा चलाया गया था? तो सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तों? तरुण भारत संघ द्वारा नहीं, किसके द्वारा? राजस्थान पत्रिका द्वारा चलाया गया था। ध्यान रखना विद्यार्थियों, काफी बच्चे क्या करते हैं, तरुण भारत कर देते हैं। बिल्कुल अमृतम जलम जल संरक्षण अभियान है ये राजस्थान पत्रिका द्वारा चलाया गया था।
अगला सवाल आपके सामने, निम्नलिखित में से नवलखा भंडार की दीवार में लगा अभिलेख जिसमें अलाउद्दीन और बहादुर शाह के आक्रमण की समय की जानकारी स्रोत मिले हैं, है ना, वो आपको बताना है दोस्तों। फटाफट कमेंट करेंगे। देखिए, चंगरेशी का शिलालेख है, बिट्टू का लेख, चित्तौड़ शिलालेख या समीदर का शिलालेख। तो बिल्कुल सही उत्तर क्या रहेगा आपका यहाँ पर? सही उत्तर रहेगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी, चित्तौड़ का अभिलेख। जो भी ऑप्शन सी कमेंट करा, सी सही है। अगला सवाल, कालीबंगा सभ्यता स्थल हनुमानगढ़ जिला मुख्यालय की किस दिशा में है? बताओ भाई। कालीबंगा है ना, ये हनुमानगढ़ के किस दिशा में है? तो सही उत्तर क्या रहेगा? दक्षिण पश्चिम में। बी ऑप्शन आपका सही है, हनुमानगढ़ में है कालीबंगा है, घग्गर के किनारे। किस नदी किनारे है? घग्गर नदी के किनारे है दोस्तों। अगला सवाल है, गुजर प्रतिहार किस देवी को कुलदेवी के रूप में पूजते हैं, है ना? गुजर प्रतिहारों की कुलदेवी कौन सी है? नागणेशी माता, तनोट माता, चामुंडा माता या आई माता? बिल्कुल गुजर प्रतिहार है ना, गुजर प्रतिहारों की कुलदेवी है वो आपकी दोस्तों हो जाएगी कौन सी? चामुंडा माता। अगला सवाल आपके सामने, जिसने भी क्लास को दोस्तों लाइक नहीं किया, क्लास को लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगला सवाल पूछा है, एशिया की सबसे बड़ी जयबाण तोप कहाँ रखी हुई है? तो जयबाण तोप आपकी जयगढ़ दुर्ग में। कहाँ पर है? जयगढ़ दुर्ग जयपुर में दोस्तों। इस दुर्ग में तोप बनाने का कारखाना भी है, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। अगला सवाल, विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति कहाँ पर है? विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति है वो उदयपुर में है, जयपुर में है, खानवा में या राजसमंद में है? विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति है वो राजसमंद में। कहाँ पर है? राजसमंद में दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने, सर्वप्रथम किसके शासनकाल में मारवाड़ की चित्रकला शैली का पर मुगल का प्रभाव पड़ा, है ना? फटाफट कमेंट करेंगे। सर्वप्रथम दोस्तों किसके शासनकाल में मारवाड़ की चित्रकला शैली पर मुगल प्रभाव पड़ा? तो बिल्कुल यहाँ पर क्या रहेगा सही उत्तर? वो रहेगा उदय सिंह के शासनकाल में। मारवाड़ का शासक था उदय सिंह, ध्यान रखना विद्यार्थियों, मारवाड़ के उदय सिंह की बात कर रहा हूँ। इसके समय में मारवाड़ी चित्रकला पर क्या पड़ा था? मुगल प्रभाव पड़ा था। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, क्या पूछा है? किसके शासनकाल में दयालदास राठौड़ ने बीकानेर राठौड़ारी ख्यात नामक कृति की रचना की थी? किसके शासनकाल में दयालदास ने बीकानेर के राठौड़ों की ख्यात की रचना की थी? तो सही उत्तर रहेगा बिल्कुल ऑप्शन सी, महाराजा रतन सिंह के समय। किसके समय में? रतन सिंह के समय में। अगला सवाल पूछा है, राजस्थान की राजनीति में मराठों का सर्वप्रथम प्रवेश कहाँ पर हुआ था? राजस्थान की राजनीति में मराठों का सर्वप्रथम प्रवेश कहाँ से हुआ था विद्यार्थियों? वो आपका हुआ था, बिल्कुल सही बता रहे हो, कहाँ से? बूंदी से। ऑप्शन डी आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने, राव बीका द्वारा बीकानेर की स्थापना कब की गई? राव बीका है वो राव जोधा का पुत्र है विद्यार्थियों, जिसने जोधपुर की स्थापना की ना, वो इसका पिता था विद्यार्थियों। ये जोधा का बेटा राव बीका है, इसने बीकानेर शहर की स्थापना कब की थी वो आपको यहाँ पर बताना है। तो सही उत्तर क्या आएगा बताओ? राव जोधा ने जोधपुर बसाया था और बीकानेर, बीकानेर कब? चौदह सौ अट्ठासी में। सी ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल, मैं नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को भारत से कौन भगाएगा? ये अर्जुन लाल सेठी ने किसके द्वारा कहा गए थे? भारत सरकार को कहा था, दिल्ली महाराजा को, फतेह सिंह को या माधो सिंह को? ये कथन अर्जुन लाल सेठी ने कहा था कि मैं नौकरी करूंगा ना तो अंग्रेजों को भारत से कौन भगाएगा। ये कथन दोस्तों अर्जुन लाल सेठी ने किसको कहा था? ये बिल्कुल कथन दोस्तों अर्जुन लाल सेठी ने माधो सिंह को कहा था। जो भी माधो सिंह कमेंट करा, माधो सिंह ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल आपके सामने, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है ना, इसमें विद्रोह में नसीराबाद में विद्रोह करने बटालियन कौन सी थी? तो ये बिल्कुल आपकी पंद्रहवीं, कौन सी दोस्तों? पंद्रहवीं बंगाल इन्फेंट्री थी, जिसने क्या किया था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में नसीराबाद ने विद्रोह किया था। जो भी ऑप्शन नंबर सी कमेंट करा, सी ऑप्शन आपका सही रहेगा, ठीक है ना, सी ऑप्शन करेक्ट है आपका। अगला सवाल आपके डी ऑप्शन, ठीक है, सॉरी जो भी डी कमेंट करा वेरी गुड। अगला सवाल, विजय सिंह पथिक द्वारा हरियाली अमावस्या के दिन ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना कहाँ पर की गई? ऊपरमाल पंच बोर्ड का संबंध वो किससे है? विजय सिंह से। कब की थी इसकी स्थापना? हरियाली अमावस्या को। कहाँ पर की थी वो आपको बताना है। तो बिल्कुल कहाँ पर? बिल्कुल बैरी साल में। ऑप्शन ए आपका सही है। अगला सवाल, भील सेवा मंडल की स्थापना किसने की थी? अरे भील सेवा मंडल की स्थापना है ना, वो किसने की थी विद्यार्थियों? बिल्कुल ए वी ठाकुर ने। जो भी ऑप्शन डी कमेंट करा, डी सही है। अगला बताओ, राजस्थान के लोक पुरुष माने जाते हैं। राजस्थान के लोक पुरुष कौन है विद्यार्थियों? वो है दामोदर दास राठी। इन्हें क्या कहा जाता है? राजस्थान के लोक पुरुष कहा जाता है। अगला सवाल आपके सामने, जयपुर प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन कब और किसकी अध्यक्षता में हुआ था? जयपुर प्रजामंडल का पहला अधिवेशन है ना, कब हुआ था, किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो बिल्कुल कब हुआ था विद्यार्थियों? ये आपका हुआ था उन्नीस सौ, बताओ उन्नीस सौ अड़तीस में। फटाफट कमेंट करेंगे, उन्नीस सौ अड़तीस में जमनालाल बजाज की अध्यक्षता में। सी ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल है, मरुवाणी क्या है? कमेंट करेंगे, है ना। मरुवाणी है वो क्या है दोस्तों, आपको बताना है। मरुवाणी कहीं तो पढ़ा होगा ना, ये क्या है? राजस्थानी भाषा की मासिक पत्रिका थी। ऑप्शन ए आपका राइट है, पहला ही ऑप्शन। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, देसी रियासतों में मामलों को ना हल करने के लिए पाँच जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को किसके नेतृत्व में रियासती विभाग का गठन किया गया था? तो रियासती विभाग का गठन है ना, ये दोस्तों सरदार पटेल ने, किसने? सरदार पटेल ने किया था। अगला सवाल, जयपुर का कौन सा शासक कविताओं में अपना नाम है ना, अपना उपनाम ब्रजनिधि लिखते थे? तो ब्रजनिधि लिखने वाले आपके जयपुर के शासक कौन थे? वो आपके थे बिल्कुल प्रताप सिंह। सी ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल, मुगलों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाले पहले राजपूत रियासत थी।
मुगलों के साथ में वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाले राजपूतानों की पहली रियासत कौन सी थी विद्यार्थियों? तो वो थी आमेर। आमेर का भारमल। भारमल ने अपनी पुत्री का विवाह है वो बिल्कुल अकबर से करवा दिया था। अगला सवाल, मोतीलाल तेजावत का संबंध था, कमेंट करेंगे मोतीलाल तेजावत का संबंध किससे था विद्यार्थियों? एक ही आंदोलन से। बिल्कुल, इन्होंने क्या किया था? एक ही सूत्रीय मांग पत्र भी तैयार किया था। जो भी ऑप्शन बी कमेंट करा, बी ऑप्शन आपका सही है। ये अपनी क्लास थी, मैंने आपको पूरे 60 क्वेश्चन करवा दिए। इस क्लास पर देखते हैं रिस्पॉन्स कैसा मिलता है। अगर आप इस क्लास को ज़्यादा शेयर करते हो, लाइक सब्सक्राइब करते हो, तो मैं इससे भी बड़ी क्लास लेके आऊँगा आपके बीच में। मैं आपसे वादा करता हूँ दोस्तों, अगर आप सपोर्ट दिखाते हो ना, मैं आपको बिल्कुल 20 दिन में पूरा सिलेबस समेट दूंगा। आप चिंता मत कीजिए, एक बार रिविजन करवा दूंगा पूरा का पूरा। तो बिल्कुल आप सपोर्ट कीजिए, थोड़ा सा मोटिवेट कीजिए विद्यार्थियों। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।